नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है अपने YouTube चैनल में। आज की वीडियो में मैं अपने ट्रैक्टर में LED parking light लगाने वाला हूं। तो आपको जो ये मेरे ट्रैक्टर का जो छत दिख रहा है, इसके ऊपर मैं LED लाइट लगाने वाला हूं और इन्हें मैं अपने ट्रैक्टर की parking light के साथ ही करूंगा। उससे पहले यहां पर आप जो LED देख रहे हो, इस तरह की मैंने इसमें parking light लगाई थी। अपने जो फ्रंट में जो लाइट दिए हुए हैं, इनके ही अंदर मैंने इंस्टॉल की थी। इस साइड की जो LED लाइट थी मेरी मल्टी कलर वाली, वो फ्यूज हो चुकी थी और ये मेरे को अभी मिल नहीं रही थी, इसलिए मैंने इसमें नॉर्मल लाइट डाल दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से मेरे पास ये LED लाइट है। ये वाली जो LED है, ये आपको मार्केट में तीस या चालीस रुपये में आराम से मिल जाएंगी। तो इन्हें मैं लगाने वाला हूँ। इसमें से एक ब्लू कलर में है और रेड कलर में है और वाइट कलर में है, तीन प्रकार की LED है और मैं इनको अपने छत में लगाने वाला हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ मैं इन्हें किस तरह से लगाऊंगा। तो जो मेरे पास ये वाइट कलर वाली LED है, इसको मैं अपने छत पर यहाँ पर लगाऊंगा। आप देख सकते हो कुछ इस तरह से इसे लगा दूंगा मैं। और बाकी के जो दो कलर की है, रेड और ब्लू, इन्हें मैं बीच में लगाऊंगा। और एक और जो मेरे पास वाइट वाली LED बचेगी, उसको मैं दूसरी साइड लगाऊंगा इसी तरह से वहाँ पर। अब आपको मैं LED दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये तीन लाइट वाली LED है और इन्हीं में डबल टेप दिया हुआ है। अगर यदि आप इन्हें डायरेक्ट डबल टेप से लगाना चाहते हो तो हम इसे डबल टेप से भी लगा सकते हैं, लेकिन इनका जो डबल टेप है वो ज़्यादा पकड़ नहीं करेगा और ये निकल जाएंगी, इसीलिए मैं इनको फेविक्विक से लगाने वाला हूँ। उसी के साथ में आपको अगर मैं अपने ट्रैक्टर का छत बताऊँ तो आप देख सकते हैं ये ब्लैक कलर में है, इसीलिए मैं इन एलईडियों के ऊपर ब्लैक कलर करने वाला हूँ ताकि ये अलग से दिखे नहीं। मतलब अगर मैं ब्लैक कलर कर दूँगा तो ये LED जो छत के साथ मैच हो जाएंगी और अलग से ये दिखेगी नहीं, नहीं तो लाल पीली नीली दिखेगी, इसीलिए मैं इन पे ब्लैक कलर करने वाला हूँ। तो भाई आप देख सकते हैं मैं इनके ऊपर कुछ इस तरह से टेप लगा रहा हूँ ताकि इसके ऊपर मैं जब पेंट करूँगा तो जहाँ पर अपना LED लाइट दिया हुआ है, इसमें तीन लाइट दिए हुए हैं, इन लाइटों के ऊपर टेप लगा हुआ रहेगा। बाकी जगह से इस टेप को मैं निकाल लूँगा और उसके बाद में पेंट करने के बाद में इस जो टेप लगा रहेगा इसको मैं निकाल लूँगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से टेप लगाने के बाद इसे काट लेना है। तो भाई यहाँ पर मैंने तीनों लाइटों के ऊपर टेप लगा दिया है और बाकी का जो एक्स्ट्रा टेप है इसको मैं निकाल रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से निकल रहा है। जहाँ पर LED लाइट दिया हुआ है वहाँ पर मैंने टेप लगा हुआ रहने दिया है। आप देख सकते हैं ये तीन जगह पर टेप लगा हुआ है और इनके ऊपर ऐसा ही टेप लगा रहेगा। इसके ऊपर मैं पेंट करने के बाद इस टेप को निकाल दूँगा। तो भाई आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से इनके ऊपर पेंट कर लिया है। ये पहले लाल, नीली और वाइट कलर में दिख रही थी, लेकिन अब ये एक ही कलर में दिखेगी, ब्लैक। और अपने जो ट्रैक्टर का छत है वो भी ब्लैक कलर में ही है, जिससे कि भाई ये दिखने में काफ़ी अच्छी लगेगी। अलग से कुछ ऐसा लगेगा नहीं कि इसके ऊपर LED या कुछ लगा हुआ है। जब ये चालू होगी तभी लगेगा कि यहाँ पर LED लगी हुई है और ये दिखने में पहले से भी अच्छी लग रही है। आप देख सकते हैं ब्लैक कलर होने के बाद में।
तो भाई इनके ऊपर का पेंट सूख चुका है। आप जो मैंने इनके लाइटों के ऊपर टेप लगाया था उस टेप को मैं हटा रहा हूँ और आप देख सकते हैं इनकी जो LED है ये अच्छी है, इनके ऊपर मतलब पेंट नहीं गया। अगर मैं इसके ऊपर टेप नहीं लगाता तो इसके ऊपर भी ब्लैक पेंट हो जाता और जो इनका लाइट था वो अच्छे से बाहर नहीं निकल पाता। और भाई इसी तरह से मैं अपनी जितनी भी LED है इनके ऊपर से टेप निकाल लूँगा। तो भाई अब मैंने इनके ऊपर का टेप निकाल लिया है। इसके बाद में जो मेरे पास वाइट वाली LED है उसमें से एक LED को मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ कुछ इस तरह से। इसमें जो डबल टेप दिया हुआ था वो डबल टेप मैंने निकाल लिया है और इसको मैं यहाँ पर फेविक्विक की सहायता से लगाने वाला हूँ। और जो मेरे पास इसके बाद में रेड और ब्लू कलर की LED है उसे मैं बीच में लगाऊंगा। पहले इस वाली LED को मैं लगा देता हूँ, उसके बाद में आपको मैं दिखाऊँगा। तो भाई ये है फेविक्विक और मैं इसमें फेविक्विक डालने वाला हूँ। और इसको पहले आपको सेंटर में कर लेना है, मतलब ये आड़ी टेढ़ी तो नहीं है, पूरी सीधी होने के बाद में इसको इसमें मैं फेविक्विक डाल दूंगा। तो भाई पहले मैं सारी एलईडियाँ अपने छत में लगा लेता हूँ, इसके बाद में मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने LED को किस तरह से लगाई है और उसी के साथ मैं आपको वायरिंग भी दिखा दूंगा कि वायरिंग किस तरह से करना है। तो भाई यहाँ पर मैंने LED लगा ली है, इस साइड दोनों साइड मैंने वाइट वाली LED लगाई है। एक LED आप देख सकते हो यहाँ पर लगाई हुई है मैंने। और बीच की बात करूँ मैं तो यहाँ पर ब्लू कलर में है और ये वाली रेड कलर में है, ये वाली ब्लू कलर में है, मतलब आइट साइड ब्लू कलर वाली है और बीच में मैंने रेड कलर वाली LED लगाई है। इनको मैंने फेविक्विक से चिपका लिया है जिससे कि ये काफ़ी मजबूत हो चुकी है और ये आप आसानी से निकलेंगी भी नहीं। अगर मैं इनको टेप से लगाता, जो डबल टेप इनमें लगा हुआ था वो कभी भी निकल सकता था। अब अगर मैं आपको इनकी वायरिंग दिखाऊँ तो आप यहाँ पर ध्यान से देख सकते हो, इन पे प्लस और माइनस लिखा हुआ है। जो हमारा प्लस पॉइंट होता है ये फेस के लिए होता है और जो माइनस वाला पॉइंट होता है ये अर्थ के लिए होता है। तो जो अपना माइनस वाला वायर है ये सभी एलईडीओ का जो माइनस पॉइंट है उसे मैंने एक ही वायर में लगा दिया है। ये आपको जो लंबा वायर दिख रहा है इसमें सभी एलईडीओ का माइनस वाला वायर मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया है। और इस वायर को मैं यहाँ से ले जाते हुए अपने छत से मैंने नीचे उतार दिया है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको जो एक नट दिख रहा है इस नट में मैंने इस वायर को लगा दिया है। ये अर्थ वाला है तो इसे आप कहीं भी अपने ट्रैक्टर के नट में लगाकर टाइट कर दोगे तो वहीं से ये अपना जो अर्थ है वो ले लेगा माइनस वाला पॉइंट। अब अगर प्लस वाले पॉइंट की बात की जाए तो यहीं से आपको जो ये रेड वाली वायर दिख रही है ये प्लस वाले पॉइंट की है। जो सभी एलईडीओ का प्लस वाला पॉइंट था उसे भी मैंने एक वायर में कनेक्ट कर लिया है। आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पर मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। और इस वाली LED का भी वायर मैंने प्लस पॉइंट का कनेक्ट कर लिया है। जितनी भी LED थी अपनी उनका सबका वायर मैंने कनेक्ट कर लिया है। और इसे कनेक्ट करने के बाद में मैंने यहाँ से डायरेक्ट पीछे लेके गया हूँ वायर को। तो भाई आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये वायर अपना पीछे गया हुआ है। अब मैं पीछे जाकर आपको ये वायर दिखाता हूँ कि इस वायर को मैंने कहाँ पर टच किया है।
तो भाई आप देख सकते हैं ये वाला अपना प्लस पॉइंट का वायर है और ये पीछे से आया हुआ है और यहाँ से मैंने इसे छत की सहायता से यहाँ पर नीचे ले आया ले आया हूँ। और ये जो अपना पीछे का बैक साइड का लाइट होता है, इसमें डायरेक्ट करंट आता है। जितने भी Tractor आते हैं उनमें जैसे ही आप इसकी चाबी चालू करोगे Tractor की, इसमें यहाँ पर करंट आ जाता है। और इसका जो ये नीचे वाला ये वायर है, इसमें प्लस पॉइंट वाला ही करंट आता है, जिसे आप फेस बोल सकते हो। तो उसी में से मैंने ये येलो वाला वायर कनेक्ट कर दिया है, आप देख सकते हैं। आपको मैं आप Tractor की चाबी चालू करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने Tractor की चाबी चालू कर दी है। अब आपको पीछे जाके अपना लाइट चालू करके दिखाता हूँ। तो आप देखिए मैं इसका स्विच चालू करूँगा और ये लाइट चालू हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर यहाँ से डायरेक्ट करंट होता है। तो भाई आप देख सकते हैं मैंने इसकी जैसे ही स्विच चालू किया ये लाइट चालू हो गया। और इस येलो वाले वायर में भी करंट आ जाता है। जैसे ही मैं चाबी चालू करता हूँ इस वायर में करंट आ जाता है। तो भाई अपनी सारी वायरिंग हो चुकी है, अब मैं इस पर टेप लगा दूँगा। और उसी के साथ में आप छत में देख सकते हो इसमें कोई भी आपको अलग से एक्स्ट्रा वायर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जितनी भी LED की मैंने जो वायरिंग करी है वो डायरेक्ट छत के ऊपर से करी है। इससे आपको बिल्कुल भी छत में कोई भी अलग से वायर नहीं दिखेगा। और जो अपनी LED है वो मैं यहाँ से चाबी चालू करूँगा तो अपनी LED चालू हो जाएगी। ये जब Tractor चालू रहेगा तो भी ये लाइट चालू रहेंगे। जैसे ही आप चाबी बंद करोगे तो ही अपनी LED बंद रहेगी। इसमें अलग से कोई भी स्विच मैंने नहीं लगाया है, इसलिए चाबी से ही बंद चालू होगी। अगर आप चाबी चालू कर दोगे तो LED चालू हो जाएगी, और यदि आप अगर चाबी को बंद कर दोगे तो अपनी जो LED है वो बंद हो जाएगी। आपको मैं ये LED डायरेक्ट रात में ही दिखाऊंगा इनका व्यू, क्योंकि आपको अगर मैं दिन में इनका व्यू दिखाऊंगा तो आपको दिन में ये मतलब उतनी अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट रात का व्यू दिखा देता हूँ। उसी के साथ में भाई मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ। ये मेरे पास Swaraj 855 है और इसमें भी मैंने उसी तरह से LED light लगाई है, आप देख सकते हैं। और इसकी वीडियो भी मैंने यूट्यूब पे डाली है इसी चैनल पे, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो। और इसकी जो लाइटिंग की वायरिंग है इसको मैंने अपने Tractor की parking light के साथ ही की है। मतलब जब हम अपने Tractor की parking light चालू करेंगे, ये जो ये वाली parking light है इसको जब मैं चालू करूंगा तो इसी के साथ में मेरी जो लाइट है वो चालू हो जाएगी। तो आपको मैं अभी बंद करके दिखाता हूं। तो आप देख सकते हैं ये मैंने बंद करी और सारी लाइट बंद हो गई। अब मैं यहाँ से अपने parking light चालू करूँगा, ये देखिए parking light चालू हो गई और जो ऊपर वाली अपनी लाइट है ये भी चालू हो गई। तो भाई मैं आपको इसकी वायरिंग भी दिखा देता हूँ कि आप ऐसा किस तरह से कर सकते हो parking light के साथ। तो इसमें कुछ नहीं करना भाई, जो माइनस वाला अपना वायर रहता है वो तो आपको सिंपली किसी भी नट में लगा देना है, लेकिन जो प्लस वाला वायर रहता है उसको अपने जो टी ए Tractor की parking light रहती है इसी का यहाँ पर नीचे से एक वायर आया हुआ रहता है। ये जो वाइट कलर में वायर है ये तो मेरी ऊपर जो LED लगी है उसका प्लस पॉइंट वाला है। तो यहाँ पर एक प्लग दिया हुआ है, इसमें यहाँ पर दो वायर रहते हैं, एक जो फ्रंट में इंडिकेटर रहता है उसके लिए और parking light के लिए। तो इसमें आपको देख लेना है कि आपके Tractor में कौन सा वाला parking light के लिए दिया हुआ है।
उस वाले वायर में आपको जो अपनी LED का प्लस पॉइंट वाला वायर है उसको लगा देना है। आप उसको जैसे ही लगाओगे तो आपका जो ट्रैक्टर की जो parking light है उसके साथ ही आपकी जो ऊपर आप LED लगाओगे उसका कनेक्शन हो जाएगा। जैसे ही आप ट्रैक्टर की parking light चालू करोगे, आप जो ऊपर LED लगाओगे वो भी आपकी चालू हो जाएगी। और भाई जैसे मैंने अपने Swaraj 735 में LED parking light लगाई थी, बिल्कुल उसी तरह से मैं अपने Swaraj 855 में भी लगाने वाला हूँ। तो भाई आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ये वीडियो आप तक पहुँच जाए। तो भाई आप आपको मैं अपने दोनों ट्रैक्टरों का नाइट का व्यू दिखा देता हूँ कि नाइट में इनकी जो LED light है वो किस तरह से लग रही है।